नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के एमएसएमई फोरम और महाराष्ट्र बांस विकास बोर्ड ने संयुक्त रूप से वीआईए सभागार में बांस क्षेत्र में औद्योगिक अवसर पर एक कार्यशाला का आयोजन किया। शुरुआत में वीआईए एमएसएमई फोरम के अध्यक्ष गिरीश देवधर ने एक प्रारंभिक टिप्पणी की और इस बात पर प्रकाश डाला कि 2017 तक बांस को वन उत्पाद के रूप में माना जाता था। यही कारण है कि उद्योग इस क्षेत्र में नहीं आ रहे थे और भारत, चीन और वियतनाम से बांस सामग्री का आयात कर रहा था। वर्तमान में बांस को घास के रूप में वर्गीकृत किया गया है, जिसने एमएसएमई के लिए विभिन्न उत्पादों का उत्पादन करने की गुंजाइश पैदा की है, जो प्लास्टिक उत्पादों के प्रतिस्थापन बन सकते हैं। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, जिन्होंने कभी वीआईए के साथ साझा किया था कि चीन और वियतनाम से विभिन्न बांस आधारित सामग्री का आयात किया जा रहा है, इसलिए सरकार ने ऐसी सामग्री पर आयात शुल्क बढ़ा दिया है ताकि स्थानीय उद्योगों को बढ़ावा दिया जा सके। वीआईए के अध्यक्ष सुरेश राठी ने अपने स्वागत भाषण में इस आयोजन का समर्थन करने के लिए महाराष्ट्र बांस विकास बोर्ड की सराहना की। पूरे विश्व में हर देश हर शहर में शिक्षा दी जाती है, मगर आज जरूरत है संस्कार शिक्षा की। ये कहीं मिलने में बड़ी मुश्किल हो रही है। एकल श्री हरि सत्संग समिति उमरेड रोड बहादुरा में प्रशिक्षण केंद्र के द्वारा ग्रामीण विद्यार्थियों को कथाकार बना रहा है, संस्कार शिक्षा दे रहा है, भारतीय उत्सव, संस्कृति और परंपरा का ज्ञान दे रहा है। यहाँ के विद्यार्थी अपनी शिक्षा पूर्ण करके देहातों में और आदिवासी इलाकों में जाएंगे, वहाँ बस रहे वासियों को ज्ञान देंगे। इसका लाभ समाज के सभी वर्गों ने लेना चाहिए, ऐसा एकल श्री हरि सत्संग समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री सत्यनारायण जी काबरा ने कहा। वे एकल श्री हरि सत्संग समिति NAGPUR चैप्टर के प्रशिक्षण केंद्र में भेंट देने के अवसर पर कह रहे थे। सत्यनारायण काबरा ने श्री हरि सत्संग समिति के कार्यों का उल्लेख करते हुए कहा कि जमीन से जुड़े दूरदराज के इलाकों में आदिवासी क्षेत्र में श्री हरि सत्संग समिति अपने कार्य कर रही है। इसी प्रकार हमें शहरों में भी झोपड़पट्टी इलाकों में कार्य करना है ताकि समाज के सभी वर्ग संस्कारी हो जाए, एक मजबूत समाज की निर्मित हो जाए जिसे 2030 तक भारत विश्वगुरु बने। म्यूजिशियंस फेडरेशन ऑफ इंडिया की ओर से शनिवार दोपहर साढ़े तीन बजे रेशमबाग के कवि सुरेश भट्ट हॉल में गीत गाता चल इस संगीत कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। संगीत कार्यक्रम में मराठी और पुराने हिंदी अजरम गीतों के दमदार पेशकश से सभी रसिक मंत्रमुग्ध हो गए। कार्यक्रम में जिलाधिकारी आर विमला की प्रमुख उपस्थिति थी। कार्यक्रम का संगीत आयोजन मंगेश पटले ने किया था। वहीं कविवर्य सुरेश भट्ट हॉल में आयोजित गीत गाता चल कार्यक्रम में गायकों ने सुमधुर लोकप्रिय गीतों की प्रस्तुति दी, जिसमें विशेष अतिथि गायकों में यशस्वी भावे, सुषमा सुरकर और गायक अजय व्यास, विनोद अवजे, ईशांत पोटवार, नितिन उमरेडकर, राजेंद्र उबाले, सतीश तिवारी, आभा बोरकर, आशीष थूल आदि शामिल थे। तुम आशा विश्वास हमारे, सुषमा सुरकर समेत अन्य कलाकारों ने इस गाने से कार्यक्रम की शुरुआत। उसके बाद अजय व्यास ने गीत गाता चल, विनोद अवजे ने सोचेंगे तुम्हें प्यार, राजू उबाले और आभा वाघमारे ने चंद्र आहे साक्षीला ये गीत गाकर दर्शकों को बांधे रखा। उसके बाद सतीश तिवारी ने बेकरार करके यूं ना जाइए, ईशांत पोटवार ने बड़ी मस्तानी है मेरी महबूबा, आभा वाघमारे ने अधीर मन झाले, सुषमा सुरकर ने कोई नहीं है, इन सदाबहार गीतों की प्रस्तुति दी। Nagpur की शीर्ष सिंधी पंचायत नाग विदर्भ सेंट्रल सिंधी पंचायत द्वारा जरीपटका नारा रोड स्थित मातेश्वरी सभागृह में आयोजित सिंधी समाज के एक कार्यक्रम में सिंधी समाज में अपने जीवन काल में आजीवन किए गए उल्लेखनीय कार्यों हेतु चार समाज सेवियों को सिंधु रत्न अवार्ड प्रदान किया गया। इस कार्यक्रम की शुरुआत नाग विदर्भ सेंट्रल सिंधी पंचायत के अध्यक्ष सुरेश जग्यासी, विजय कुमार केवल रामानी, हर भगवान नागपाल, शंकर भोजवानी, सुरेश चावला, बंटी दुधानी, केशवदास जी वाधवानी, नंदलाल टहिलियानी, माधवदास आयलानी, किशोर धिंगरा, राजकुमार रुगवानी ने इष्ट देव झूलेलाल के चित्र को माल्यार्पण कर व दीप प्रज्वलित कर किया। इस कार्यक्रम में नगर की सिंधी पंचायतों के प्रतिनिधि शामिल हुए। डॉक्टर हरिलाल दीपानी, अशोक रामानी, नानकराम बलवानी व डॉक्टर राजकुमार रुगवानी को सिंधु रत्न जीवन गौरव पुरस्कार पंचायत के अध्यक्ष सुरेश जग्यासी, हरभगवान नागपाल, शंकर भोजवानी, सुरेश चावला, सच्चिदानंद हिरानी, किशोर धिंगरा, माधवदास आयलानी, केशवदास जी वाधवानी, नंदलाल टहिलियानी, राजकुमार सावलानी आदि ने प्रदान किया। अध्यक्ष सुरेश जग्यासी ने पंचायत द्वारा किए गए कार्यों की विस्तृत जानकारी अपने प्रस्तावना में दी। इसके अलावा मनपा के सहायक आयुक्त महेश धामेचा, मेट्रो रेल के नरेश गुरबानी, विजय कुमार केवल रामानी व डॉक्टर विंकी रुगवानी का भी सत्कार किया गया। पिछले कुछ दिनों से महाराष्ट्र में सत्ताधारी महाविकास आघाड़ी सरकार और बीजेपी के बीच अनेक मुद्दों पर आरोप प्रत्यारोप शुरू है। त्रिपुरा में हुई घटना का असर महाराष्ट्र में दिखाई दिया। अमरावती, नांदेड़ और मालेगांव जैसे शहरों में हिंसा हुई। इस वजह से अमरावती में कर्फ्यू लगा दिया गया। फिलहाल माहौल सामान्य हो गया है। ऐसे में रविवार को नेता प्रतिपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने अमरावती का दौरा किया। अमरावती दौरे के दरमियान पत्रकारों को संबोधित करते हुए देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि कांग्रेस के काल में ही रजा अकेडमी पुलिस पर हमले क्यों करती है। मुंबई में भी इसी तरह की हिंसा हुई थी, तभी रजा अकेडमी ने पुलिस पर हमले किए थे, तभी कांग्रेस की ही सरकार थी। इसलिए रजा अकेडमी किसकी बी टीम है, किसकी ए टीम है, ये सबको पता है। अगर किसी को लगता है कि रजा अकेडमी बीजेपी की बी टीम है तो हम रजा अकेडमी पर पाबंदी लगाने की मांग करते हैं। कांग्रेस में हिम्मत है कि वो इस पर प्रतिबंध लगाए। देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि त्रिपुरा में घटना हुई ही नहीं, लेकिन उसको लेकर सोशल मीडिया में अफवाह फैलाई गई।
महाराष्ट्र राष्ट्र भाषा सभा के चिंतन कक्ष में समाज व राजनीति में धर्म विषय पर परिचर्चा की अध्यक्षता करते हुए डॉक्टर शशिवर्धन शर्मा ने कहा कि रावण ने अपनी संस्कृति चलाई, यानी व्यक्ति, परिवार, समाज, देश को धर्म बनाता है। कलाकार व म्यूजिशियन विजय नायडू ने कहा कि पानी जैसे ऊपर से नीचे बहता है, वैसे ही धर्म भी प्रवृत्ति है। कवि कृष्ण कुमार द्विवेदी ने बताया कि परिवारों के समूह से बनता है, धर्म अंकुश लाता है। विजय कुमार श्रीवास्तव ने कहा कि धर्म एक ही होना चाहिए, समाज को उस पर चलना चाहिए, न कि स्वयं को हीरो या विलेन सा निरूपित करना चाहिए। साहित्यकार नरेंद्र परिहार का मानना था कि संस्कृति का मूल कर्म होना चाहिए, धर्म इंसानियत को मूल में रखे तब राजनीति राह दिखा सकेगी। समाज राजनीति में धर्म आज अस्त्र बन गया है जो कट्टरता को पनपा रहा है। धर्म संतुलन लाता है मगर भय को दूर रखे। कार्यक्रम के संयोजक डॉक्टर प्रकाश काशिव ने प्रस्तावना में विषय को प्रस्तुत करते हुए कहा, धर्म का मुख्य अर्थ नैतिक कर्तव्य होता है। धर्म का राजनीति व समाज में समान अवसर होता है। संचालन काशिव ने किया और आभार कृष्ण कुमार द्विवेदी ने माना। 19 से 21 नवंबर तक दुनिया भर में यूनेस्को विश्व विरासत सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। सप्ताह का मुख्य उद्देश्य देश की प्राचीन विरासत के बारे में नागरिकों, विशेषकर युवाओं में जागरूकता पैदा करना और इन सभी विरासत स्थलों की रक्षा और पोषण करने का संकल्प लेना। जिले में प्राचीन विरासत स्थलों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए विभिन्न पहल की जानी चाहिए। इस आशय के निर्देश जिलाधिकारी विमला आर ने संबंधित अधिकारियों को दिए हैं। स्वतंत्रता के अमृत महोत्सवी वर्ष एवं विश्व विरासत दिवस के अवसर पर जिला कलेक्टर ने रविवार को मोमिनपुरा स्थित हथकरघा केंद्र एवं मध्यवर्ती संग्रहालय को भेंट की। इस दौरान उन्होंने उपरोक्त निर्देश दिए। इस अवसर पर उपनिदेशक महाराष्ट्र पर्यटन विकास निगम प्रशांत सवाई, जया वाहने, केंद्रीय संग्रहालय के संरक्षक विनायक निपटूरकर, सहायक संरक्षक चित्रकार सुरेंद्र मंडपे सहित पर्यटक गण मौजूद थे। जिलाधिकारी ने कहा कि जिस तरह हर देश की अपनी संस्कृति और परंपराएं होती है, उसी तरह पूरी दुनिया की भी है। भारतीय संस्कृति संदेश देती है कि ये दुनिया में मेरा घर है। अपनी प्राचीन विरासत की देखभाल करना, उसका संवर्धन करना और उसका अध्ययन करके उसके बारे में अधिक जानना महत्वपूर्ण है। भाजपा चिकित्सक आघाड़ी महानगर की ओर से चिकित्सा क्षेत्र में उल्लेखनीय सेवा कार्य करने वाले चिकित्सकों को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी साहब के हाथों धन्वंतरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि भाजपा महानगर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, राज्यसभा सांसद डॉक्टर विकास महात्मे, डॉक्टर सुभाष राउत आदि उपस्थित थे। सत्कार मूर्तियों को पुरस्कार स्वरूप भगवान धन्वंतरी का चित्र, शॉल और नरियल देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर neurosurgeon professor doctor Pramod Giri, स्त्री रोग तज्ञ डॉक्टर शिल्पी सूद, हृदय रोग तज्ञ डॉक्टर वरुण भार्गव, बाल रोग तज्ञ डॉक्टर वसंत खलतकर, ज्येष्ठ आयुर्वेद तज्ञ वैद्य मीरा औरंगाबादकर, हेल्थ सिटी हॉस्पिटल के डॉक्टर योगेश टेम्भेकर, युवा फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर अलीना घडोले आदि डॉक्टरों को सामाजिक जीवन व कोविड काल में बहुमूल्य सेवा कार्य के लिए सम्मानित किया गया। इस अवसर पर नितिन गडकरी के हस्ते भाजपा चिकित्सा मोर्चा द्वारा कोविड काल में किए गए कार्यों की गौरव पुस्तिका का विमोचन किया गया। इसमें चिकित्सा मोर्चा द्वारा कोविड अवधि के दौरान किए गए रक्तदान, प्लाज्मा दान, कोविड परामर्श शिविर, पोस्ट कोविड केयर सेंटर, वरिष्ठ नागरिकों के लिए टीकाकरण, मुक्त पंजीकरण, वाहन व्यवस्था, जन जागरूकता, प्रतिरक्षा किट आदि जैसे कार्यक्रमों की संयुक्त तस्वीरों के साथ रिपोर्ट संपादित की गई है। टीपू सुल्तान सेना की ओर से टीपू सुल्तान चौक पर हजरत टीपू सुल्तान की जयंती पर कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस अवसर पर टीपू सुल्तान चौक पर लगे नाम फलक पर माल्यार्पण किया गया और कुरान खानी कर देश में अमन, चैन और शांति के लिए दुआ की गई। इस मौके पर टीपू सुल्तान सेना के अध्यक्ष सैयद नवाब अली, नूर मोहम्मद, राजू भाई, आरिफ पटेल, शेख रियाज, एमआईएम के नसीम अख्तर, इकराम खान, मुख्तार भाई, हाफिज इमाम, एनुल हक, हाफिज अशफाक, हाफिज अख्तर, शफीक सिद्दी, महफूज अंसारी, शेख अशफाक, इरशाद अहमद, बबलू अंसारी, वकील कुरैशी, अब्बास अली, वसीम भाई आदि उपस्थित थे। सीताबर्डी राजाराम वाचनालय में प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी दीपावली विशेषांक प्रदर्शित की गई। इस प्रदर्शन में करीब 130 अलग अलग प्रकाशन के विशेषांक रखे गए। कार्यक्रम का आरंभ कार्यक्रम अध्यक्ष विलास देशपांडे के हस्ते दीप प्रज्वलन कर किया गया। ग्रंथपाल मीनाक्षी ने इस अवसर पर बताया कि दिवाली अंकों की ये प्रदर्शनी यात्रा अपना इकहत्तर वर्ष पूर्ण कर रही है। महाराष्ट्र में इन पत्रिकाओं का चलन सन 1909 से आरंभ हुआ। इस बार के विशेषांक बुद्धि का विकास करने वाले हैं। ज्योतिष से लेकर आध्यात्मिक, साहित्य, हास्य तक का विषय इन अंकों में समाहित है। कोरोना के चलते कुछ अंकों का प्रकाशन नहीं हो पाया है। राजाराम ग्रंथालय अध्यक्ष वसंत ढावड़े ने अपने संबोधन में कहा, आज समाज में घटने वाले प्रसंगों का सकारात्मक प्रतिबिंब इन दीपावली अंकों में हमें नजर आता है। कई वाचक इन पत्रिकाओं में से संदर्भ लेने यहाँ आते हैं। वाचनालय में हिंदी, मराठी, अंग्रेजी भाषाओं की नई पुस्तकें आई है, जिनका लाभ युवा पीढ़ी लेवे, ऐसा आह्वान कार्यक्रम में किया गया। सफलतार्थ ग्रंथालय के कर्मचारियों व गणमान्य सदस्यों ने प्रयास किया।
जिला न्यायालय के कक्ष नंबर 214 में कांग्रेस के कानून सेल के पदाधिकारियों के साथ कई अधिवक्ताओं ने दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी को अभिवादन किया। उनके चित्र पर श्रद्धांजलि अर्पित कर जयंती मनाई गई। इस कार्यक्रम में कांग्रेस अधिवक्ता सेल के पदाधिकारी एडवोकेट अक्षय समर्थ, अधिवक्ता Abhay Randive, advocate Sudhakar Tagade, advocate Praful Sonule, advocate Shadab Khan, advocate Manish Randive, advocate Ashok Bhutada, advocate Manoj Mendulkar, advocate Naresh Sharma, advocate Prashant Modekar, advocate Raj Anthony, advocate Raipure, advocate Prakash Gupta, advocate Vicky Narnaware, advocate Manoj Barwate, advocate Ravi Gavai, advocate Rahate, advocate Laghve, advocate Umakant Sonkusare, advocate Imamul Haq, advocate Sathe, advocate R G Bopche, advocate Vasco Anthony, advocate Vilas Tumsare और एडवोकेट शुभम खवसी आदि उपस्थित थे। है क्षेत्रीय कलचुरी सभा Nagpur की ओर से 19 नवंबर को दागा लेआउट स्थित समाज भवन में दिवाली मिलन का भव्य आयोजन किया गया, जिसमें 200 से ज्यादा समाज बंधुओं ने हिस्सा लिया और कार्यक्रम को सफल बनाया। सबसे खास बात, इस कार्यक्रम में 1100 दीप जलाकर सुंदर सजावट की गई थी, जिसका श्रेय महिला अध्यक्षा सुचित्रा नशीने, राखी पशीने, पल्लवी खोबेले, रजनी पशीने और छोटी सी टिया खोबेले को जाता है। राजेश बरबुरे ऑर्केस्ट्रा से अच्छा समा बांधा और समाज की महिलाएं, बच्चे और जवानों ने खूब मस्ती की। समाज अध्यक्ष सुकुमार नशीने, महिला अध्यक्षा सुचित्रा नशीने ने समाज के सभी लोगों से इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए धन्यवाद किया और आगामी 15 जनवरी को क्रिकेट टूर्नामेंट भी लेने का निश्चय किया। कैदियों का सुधार व उनका पुनर्वास करना ही महाराष्ट्र की जेलों की प्राथमिकता है और इसके लिए कई तरह के उपक्रम भी चलाए जाते हैं। कारागृह उप महानिरीक्षक स्वाति साठे के मार्गदर्शन में भी मध्यवर्ती कारागृह में असिस्टेंट नर्सिंग के प्रशिक्षण के कार्यक्रम का उद्घाटन शनिवार को किया गया। ट्रांसजेंडर प्राइवेट लिमिटेड मुंबई व Nagpur मध्यवर्ती कारागृह के संयुक्त तत्वावधान कारागार में पुरुष कैदियों को वैद्यकीय क्षेत्र में असिस्टेंट नर्सिंग का प्रशिक्षण देने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के उद्घाटक के रूप में संजय जायसवाल, उप संचालक स्वास्थ्य सेवा Nagpur मंडल विशेष रूप से उपस्थित हुए, तो वहीं प्रमुख अतिथि के रूप में इंदिरा गांधी वैद्यकीय महाविद्यालय के अधीक्षक डॉक्टर संजय पांडे और ट्रांसजेंडर प्राइवेट लिमिटेड मुंबई की अध्यक्ष डॉक्टर सीमा जोशी ने विशेष रूप से शिरकत की। Nagpur मध्यवर्ती कारागृह ही अस्पताल मौजूद है, जहां पर कैदियों का उपचार किया जाता है। कारागार में बंद कैदियों को वैद्यकीय सेवा में शामिल किया जाए, इसके लिए ही कैदियों के लिए असिस्टेंट नर्सिंग के प्रशिक्षण देने के लिए इस कार्य की शुरुआत की गई। यह प्रशिक्षण 18 सप्ताह तक जारी रहेगा। इसमें प्रशिक्षित डॉक्टरों द्वारा पुरुष कैदियों को प्रशिक्षित किया जाने वाला है। अशोक सम्राट बौद्ध विहार घर संसार सोसाइटी में नागरिक के सहयोग विहार का इमारत बांधकाम जीर्णोद्धार का कार्य शुरू किया गया। इस कार्यक्रम में प्रमुखता से संजय गांधी निराधार अनुदान योजना समिति पूर्व Nagpur के अध्यक्ष शेख अयाज, Nagpur जिला कांग्रेस ओबीसी सेल अध्यक्ष रामकुमार गुप्ता उपस्थित थे। इस अवसर पर आरबी गायकवाड़, भीमराव चिंचोले, सिद्धार्थ रामटेके, राष्ट्रपाल मेश्राम, रवि गजभिये, देवराव मेश्राम फूंडे, देवचंद मेश्राम, दिलीप गणवीर, माणिक रामटेके, मनोहर गजभिये, संजय शेंडे, भीमराव गणवीर, विवेक गणवीर, पंकज गजभिये, बंदा घरडे, छाया गायकवाड़, कल्पना गजभिये, मुनबाई मेश्राम आदि उपस्थित थे।
आज भाजपा के उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, पूर्व मुख्यमंत्री एवं विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस, बहुजन रिपब्लिकन एकता मंच के संस्थापक सुलेखा कुंभारे की उपस्थिति में नामांकन भरने जाएंगे। आकाशवाणी चौक पर चुनाव प्रमुख विधायक प्रवीण दटके, सह चुनाव प्रमुख डॉक्टर राजीव पोद्दार, सांसद डॉक्टर विकास महात्मे की विशेष उपस्थिति में आकाशवाणी चौक से जिलाधिकारी कार्यालय में नामांकन भरेंगे। डॉक्टर विकास महात्मे, पूर्व सांसद अजय संचेती, जिलाध्यक्ष अरविंद गजभिये, विधायक गण टेकचंद सावरकर, समीर मेघे, गिरीश व्यास, कृष्णा खोपड़े, विकास कुंभारे, मोहन मते नागोगानार, महापौर दयाशंकर तिवारी, उप महापौर मनीषा धावड़े, सत्ता पक्ष नेता अविनाश ठाकरे, स्थायी समिति अध्यक्ष प्रकाश भोयर, पूर्व विधायक सुधाकर देशमुख, प्रोफेसर अनिल सोले, सुधाकर कोल्हे, मल्लिकार्जुन रेड्डी, सुधीर पारवे, चरण ठाकुर, भाजपा पदाधिकारी, नगर सेवक, जिला परिषद, नगर पालिका एवं पंचायत समिति के सदस्यों के अलावा हजारों कार्यकर्ता गण उपस्थित रहेंगे। शहर के काटोल रोड स्थित पोद्दार इंटरनेशनल स्कूल के छात्र 10 वर्षीय स्रोत बजाज आज कौन बनेगा करोड़पति की हॉट सीट पर बैठकर प्रश्नों का उत्तर देंगे। उनका एपिसोड आज और कल सोनी टीवी पर प्रसारित किया जाएगा। स्रोत के शिक्षक, शिक्षिकाओं और परिजन पड़ोसियों ने उसे शुभकामनाएं दी और उसके द्वारा ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स जीतने की आशा व्यक्त की है। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों को कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर मनपा स्त्री अस्पताल, पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर ढाई हजार से भी अधिक वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत छह मामलों में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे तकरीबन दस हजार रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे सत्रह हजार सात सौ चौसठ रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से NAGPUR सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक पुलिस ने यह आह्वान किया कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखेंगे।
सावनेर रोड पर क्षतिग्रस्त वाहन की मरम्मत के लिए जा रहे मोटर मैकेनिकों की टीम हादसे का शिकार हो गई। गाड़ी की रफ्तार तेज होने के कारण चालक ने नियंत्रण खो दिया। कार ने पहले ट्रक को सामने से टक्कर मारी, फिर सड़क पर लगी रेलिंग से टकरा गई और पलट गई। हादसे में एक मैकेनिक की मौत हो गई और चालक समेत पाँच अन्य लोग घायल हो गए। हादसे के कारण काफी देर तक सड़क जाम रहा। कोराड़ी पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर सुचारू रूप से यातायात प्रारंभ करवाया। मृतक का नाम 22 वर्षीय रितेश हरिराम देशमुख है। वह बुट्टी बोरी का निवासी है। आरोपी चालक 24 वर्षीय अफजल अब्दुल कलीम खान है। रितेश के सहयोगी 21 वर्षीय सुदर्शन वसंत कोरडे की शिकायत के आधार पर उसे गिरफ्तार किया गया। अफजल मानकापुर का निवासी है। उसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। घायलों में सुदर्शन और अफजल के साथ वैभव भोयर, गोविंद धोबारे और रोशन मोरगड़े का समावेश है। घायल और मृत सभी गैरेज में मैकेनिक है। कुछ घायलों को मामूली चोट लगने पर इलाज के बाद छुट्टी दे दी गई और आगे की जांच कोराड़ी पुलिस द्वारा की जा रही है। शादी समारोह के दौरान एक अज्ञात आरोपी ने दुल्हन की मां का बैग छीन लिया और घटनास्थल से फरार हो गया। बैग में कैश और आभूषण समेत कुल तीन लाख रुपयों का सामान था। घटना यशोधरा नगर थाने के कामठी मार्ग स्थित चांदनी सेलिब्रेशन लॉन में हुई है। पुलिस ने चौपन वर्षीय ज्योति कमलाकर पडलवार की शिकायत के आधार पर मामला दर्ज किया। शनिवार को चांदनी सेलिब्रेशन लॉन में ज्योति की बेटी की शादी थी। उन्होंने अपना बैग चेंजिंग रूम में छोड़ दिया और मेहमानों का स्वागत करने में व्यस्त थीं। इसी का फायदा उठाकर अज्ञात आरोपी चेंजिंग रूम में दाखिल हो गया और ज्योति का बैग चुरा लिया। बैग में सोने चांदी के आभूषण, घर की चाबियां और डेढ़ लाख रुपए कैश था। दोपहर को करीब पौने दो बजे जब ज्योति कमरे में गई तो बैग गायब था, क्योंकि उसे पैसे की जरूरत थी। पूरे कमरे की तलाशी लेने पर भी बैग नहीं मिला। उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। यशोधरा नगर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। प्रारंभिक जांच के बाद अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया और जांच प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई। लॉन में लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज के आधार पर चोर तक पहुंचने की कोशिश की जा रही है।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।